Hello students, this is CA Yashoda Sharma from My Future Academy. Continue करते हैं हम चैप्टर नंबर वन के साथ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टर्मिनोलॉजीज ऑफ अकाउंटिंग। लेकिन टर्मिनोलॉजीज ऑफ अकाउंटिंग करने से पहले कल एक छोटा सा पार्ट रह गया था हमारा, दैट इज़ क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स क्या होते हैं हम एक बार थोड़ा सा इसको डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि जो क्रेडिटर है वो हमारे टर्मिनोलॉजीज में भी आएगा, तो हम दोनों पार्ट को यहीं पर ही कवर कर लेंगे। अब क्रेडिटर जब हम पढ़ेंगे तो हमें यहाँ पे दो टर्म साथ में दिखेंगे। One is creditor and second is debtor, D E B T O R. यहाँ पर बी आता है, इसको डेप्टर नहीं बोलते, इसको बोलते हैं डेटर, डेटर एंड क्रेडिटर। अब ये दोनों वर्ड कैसे होते हैं? दोनों में क्रेडिट वर्ड यूज होगा, जैसा कि मैंने बताया। क्रेडिट मतलब आ, कोई पैसे बाद में देना। क्रेडिट मतलब आ, होता है ना कि हम किसी से कुछ सामान लेते हैं फिर हम बोलते हैं कि हम पैसे बाद में देंगे, राइट। सो ये वर्ड हमारा क्रेडिटर और डेटर में आएगा। अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। एक ए बंदा है और एक है एक्स, ठीक है। ए ने एक्स को गुड सोल्ड किए, ए ने एक्स को गुड सोल्ड किए, तो एक्स को पैसे देने थे ए को। सपोज कितने के गुड सोल्ड किए, थाउजेंड रुपीज़ के। ए ने एक्स को हज़ार रुपए के गुड बेच दिए। इन दोनों का रोज का ट्रांजैक्शन होता है, तो एक्स ने क्या बोला कि भाई अभी मैं नहीं दे सकता, मैं तीन महीने बाद दूंगा, ठीक है कोई बात नहीं। तो ये जो तीन महीने बाद दूंगा, तो ये क्या हो गया, ए ने एक्स को क्रेडिट पे सेल किया। दो तरीके की सेल हो सकती है, एक तो कैश पे सेल करना और एक क्रेडिट पे सेल करना। कैश में सेल करना होता है तो क्या होता है कि सामने वाला इंसान, सामने वाला जो कस्टमर है वो तुरंत पैसे दे देता है, तो उसको बोलते हैं कैश पे सेल करना। क्रेडिट पे सेल करना मतलब जब सेल किया तो सामने वाले ने बोला कि मैं अभी पैसे नहीं दूंगा लेकिन मैं बाद में पैसे दूंगा, राइट। सो इसको ए क्या बोलेगा, एक्स तो बोलेगा ही, लेकिन अकाउंटिंग की लैंग्वेज में ए एक्स को बोलेगा उसका डेटर। डेटर मतलब जिससे पैसे लेने बाकी है, राइट। और अगर एक्स को ए को बोलना हो, ए एक्स को क्या बोलेगा, ए एक्स को क्या बोलेगा कि तू मेरा डेटर है। डेटर मतलब जिससे पैसे लेने बाकी होते हैं। और एक्स ए को क्या बोलेगा, एक्स ए को बोलेगा क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब जिसको पैसे देने बाकी है। ए को एक्स से पैसे लेने बाकी है तो एक्स ए के लिए क्या हो जाएगा, डेटर।
राइट। और एक्स को ए को पैसे देने बाकी है, है ना। अब अगर ए एक्स से लेगा तो एक्स क्या करेगा, ए को देगा, लेकिन देने बाकी है, तो एक्स ए को क्या बोलेगा कि तू मेरा क्या है, क्रेडिटर, क्योंकि मेरे को तेरे को पैसे देने हैं। समझ में आया? तो साइमल्टेनियसली कोई भी ट्रांजैक्शन होगा तो वहां पे दो जन हमेशा प्रेजेंट रहेंगे, एक क्रेडिटर और एक डेटर। डेटर का मतलब क्या हुआ? डेटर मतलब एक अच्छी चीज हो गई। क्यों? क्योंकि डेटर से हमें पैसे लेने बाकी है, लेने बाकी है, राइट। तो डेटर में अच्छी चीज हो गई क्योंकि मेरे को पैसे लेने हैं। क्रेडिटर अगर मेरा कोई है, क्रेडिटर अगर मेरा कोई है यानी मेरे को उस इंसान को देने बाकी है, तो ये हमारे लिए खराब चीज हो गई, राइट। डेटर्स को एसेट, डेटर्स एसेट में कैटेगराइज होते हैं, क्रेडिटर्स लायबिलिटी में कैटेगराइज होते हैं, लेकिन ये अभी हमें ध्यान नहीं रखना है, हमें खाली इतना ध्यान रखना है, दिन में पांच बार ये लाइन बोलो। डेटर यानी जिससे पैसे लेने बाकी है, क्रेडिटर यानी जिसको पैसे देने बाकी है। अगर हम रियल लाइफ एग्जाम्पल यहाँ पर देखें तो आप सपोज, अ, आपके जो, अ, कोई भी शॉप होगी जहाँ पर आपका खाता चलता होगा, खाता मतलब आप वहाँ पर बोलते होगे कि एक महीने बाद आप एक महीने तक का हिसाब लिखो और हम एक महीने बाद आपको पूरा दे देंगे, राइट। तो आप उस शॉप वाले को क्या बोलोगे, सोचो, आपको उसको पैसे देने बाकी है, तो शॉप वाला आपके लिए क्या हुआ, क्रेडिटर, आपको उसको देने बाकी है, राइट। और शॉप वाले के लिए आप क्या हो गए, डेटर, क्योंकि शॉप वाले को आपसे लेने बाकी है, राइट। सो ये जो टर्म है वो दोनों टर्म्स बहुत ही ध्यान रखना है, अभी ध्यान रखने की ज़रूरत है, लेकिन जैसे ही हम इसको बहुत ज़्यादा Accounts में यूज़ करते हैं, हमारे साथ अगर हम इंग्लिश लैंग्वेज सीखते हैं वहाँ पर भी ऐसा ही होता है कि अलग-अलग टर्म्स आते हैं, इनिशियली हमें उस टर्म्स को ध्यान देना पड़ता है, लेकिन जैसे ही वो बहुत ज़्यादा रेगुलर हम यूज़ करने लग जाते हैं तो हमारे लिए वो बहुत ही ईजी हो जाता है। सेम चीज़ आपके लिए यहाँ पर है, हो सकता है यहाँ पे आपके लिए कोई टर्मिनोलॉजी, कोई भी वर्ड हो का टेक्निकल, लेकिन आप जैसे जैसे उसको यूज़ करोगे वो आपके लिए उतना ही ईजी बनता जाएगा। तो आपको क्या करना है, ट्राई करना है कि आप अपने दिन भर में ये डेटर, क्रेडिटर्स और आप जो भी यहाँ पे नए नए वर्ड्स सीखो आप उसको यूज़ करो। क्रेडिट हो गया, रिसीट हो गया, तो ये सारे वर्ड्स आपको डेली बेसिस पे सीखने हैं, आपको यूज़ करने हैं, ठीक है। अगेन डेटर का मतलब शॉप वाले के लिए आप हुए डेटर, क्योंकि शॉप वाले को आपसे पैसे लेने बाकी है, और आपके लिए शॉप वाला क्या हुआ, क्रेडिटर, राइट, क्योंकि आप उसे क्रेडिट पे सामान लेकर आए हो तो आपको उसको पैसे देने बाकी है, शॉप वाला आपके लिए हुआ creditor, right, okay fine. So यहाँ पर एज अ क्रेडिटर के लिए अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन किस तरीके से यूजफुल होगी, शॉर्ट टर्म क्रेडिटर्स होते हैं, वो शॉर्ट फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। सपोज, uh, uh, जो फर्म है क्रेडिटर, जैसे रॉ मटेरियल्स फर्म कहीं से खरीद रही है तो वो तीन महीने का क्रेडिट पीरियड प्रोवाइड करते हैं। तो क्रेडिटर को ये जानना होता है कि फर्म कैसे चल रही है, फर्म कितना प्रॉफिट कर रही है। अगर फर्म लॉस मेकिंग है तो क्रेडिटर कोई भी फर्म को, जो कस्ट, जो सप्लायर है वो किसी को भी ज़्यादा लंबा क्रेडिट पीरियड नहीं देता। क्रेडिट पीरियड मतलब कि एक पीरियड जितने टाइम में तुम हमें पे कर सकते हो। जैसे आपका शॉप वाला आपको एक महीने का क्रेडिट पीरियड देता है, एक मतलब कि आप एक महीने बाद पे करो। वैसे ही अगर आपकी जो फर्म है, जो बिजनेस है, वो अगर लॉस मेकिंग है तो जो सप्लायर है वो आपको ज़्यादा क्रेडिट पीरियड नहीं देगा, क्योंकि उसको पता है कि आप कभी भी बंद हो सकते हो, कि ये बिज़नेस कभी भी बंद हो सकता है, इसलिए वो ट्राई करेगा कम से कम क्रेडिट पीरियड देना। तो उसके लिए भी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन बहुत ही यूजफुल है, राइट। अब यहाँ पे हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी बिजनेस, अ, अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज है। बहुत ईजी है, डेली बेसिस पे जैसे जैसे हो उसको समझो, उसको अप्लाई करो और नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे। तो चलो, फर्स्ट है हमारे लिए business transactions. Business transaction, transaction मतलब कि कोई भी लेना देना, उसको बोलते हैं ट्रांजैक्शन। बिजनेस ट्रांजैक्शन मतलब ऐसे गुड्स और सर्विस लेना जो कि मनी के टर्म्स में, आप मनी के टर्म्स में कोई चीज़ परचेज सेल करते हो, या तो कैश में कर सकते हो या फिर क्रेडिट में कर सकते हो, तो वो हो गए बिजनेस ट्रांजैक्शन। एग्जाम्पल दिया है कैश ट्रांजैक्शन का। Goods of rupees five thousand sold to Rajnikant for cash, there is an act of business transaction. यहाँ पे बोल रहे हैं कि गुड्स पाँच हज़ार के गुड्स रजनीकांत को कैश में से सोल्ड किए, तो ये बिजनेस ट्रांजैक्शन हुआ, यस, क्योंकि हमने कुछ चीज़ बेची और सामने हमें कैश मिला। तो जैसा मैंने कहा था कैश में भी हो सकता है, क्रेडिट पे भी हो सकता है। तो यहाँ पर नेक्स्ट जो ट्रांजैक्शन है वो क्रेडिट का है। Goods of rupees five thousand sold on credit with the condition to pay the amount within ten days. पाँच हज़ार गुड्स रजनीकांत को सोल्ड किए और कहा गया कि दस दिन के अंदर अंदर पैसे पे कर देना। तो ये क्या हो गया, क्रेडिट पे ट्रांजैक्शन हो गया, राइट। बिजनेस ट्रांजैक्शन होने के लिए चार जो कंडीशन है वो फुलफिल होनी चाहिए। सबसे पहले एक सेपरेट पर्सन होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर, अ, दे रखा है, ये हमारी कंडीशन दे रखी है। कोई भी एक ट्रांजैक्शन बिजनेस ट्रांजैक्शन कब माना जाएगा, जब दो अलग-अलग लोगों के बीच में कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है तो उसको बिजनेस ट्रांजैक्शन बोलेंगे। जैसा अभी यहाँ पर एक बिजनेस और दूसरा पर्सन रजनीकांत, दो अलग सेपरेट पर्सन के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, business transaction. Good is a product, product या फिर सर्विस, कोई भी जो हम बेच रहे हैं वो प्रोडक्ट या सर्विस होनी चाहिए।
इकोनॉमिक वैल्यू, कोई एक इकोनॉमिक वैल्यू होनी चाहिए, मतलब कुछ प्राइस होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम मुझे ये गुड्स बेच दो और भगवान तुम्हारा भला करेगा, राइट। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सामने एक इकोनॉमिक वैल्यू, सामने एक मनी होनी चाहिए। और, अ, फोर्थ पॉइंट भी यही है, money is exchange against good. Money का एक्सचेंज होगा तभी उस ट्रांजैक्शन को बिजनेस ट्रांजैक्शन बोला जाएगा, राइट। सो फर्स्ट हो गया हमारा business transaction. Second is event. अब इवेंट मतलब इवेंट वर्ड से ही हमें पता चलता है कि एक पूरा इवेंट हो रहा है, एक पूरी प्रोसेस हो रही है, राइट। ट्रांजैक्शन और इवेंट में एक बेसिक सा डिफरेंस है। ट्रांजैक्शन एक ही एक्शन होता है, जैसे मैंने गुड्स परचेज किए और मैंने सामने पैसे दिए, तो ये एक एक ही एक्शन हुआ, उसको बोलते हैं ट्रांजैक्शन। और इवेंट का मतलब जहाँ पर कुछ एंड रिजल्ट आता है उसको बोलते हैं इवेंट। जैसे कि हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देख रहे हैं, यहाँ पर हमने सेल भी किया, परचेज किया, वेजेस पे किए और फाइनली रिजल्ट क्या आया, मेरा प्रॉफिट 1500। कोई भी रिजल्ट, रिजल्ट लॉस भी हो सकता है, रिजल्ट प्रॉफिट भी हो सकता है, लेकिन ये क्या हो गया, पूरा एक इवेंट। तो ट्रांजैक्शन और इवेंट में यही डिफरेंस है। ट्रांजैक्शन का मतलब एक एक्शन कि मैंने एक बार सेल किया, एक बार परचेज किया, ये हो गए ट्रांजैक्शन, एक बार वेजेस पे किया, लेकिन पूरे एंड, पूरे इस प्रोसेस को बोला जाता है इवेंट, राइट। सो अगर इंडिविजुअली यहाँ पे बोले तो ये मेरा सेल का भी एक ट्रांजैक्शन हो गया, परचेज मेरा एक ट्रांजैक्शन हो गया, वेजेस एक ट्रांजैक्शन हो गया, और इस पूरे को एज अ होल हम क्या बोलेंगे, event, right. Coming to next is capital. Capital is the first step of every business. कोई भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हमें कुछ पैसे चाहिए होते हैं। आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करो, सपोज आप फूडिंग का कोई बिजनेस स्टार्ट करो।